नमस्कार, मैं हूं प्रभाकर मणि तिवारी। आप देख रहे हैं मेरा ये खास कार्यक्रम politicswithprabhakar. आप जानते हैं, पश्चिम बंगाल में आसनसोल के सांसद, बीजेपी सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री babulsupriyo ने सबको चौंकाते हुए शनिवार को तृणमूल कांग्रेस का दामन थाम लिया है। लेकिन यह महज एक अकेली घटना नहीं है, इसके कयास पहले से लगाए जा रहे थे, लेकिन अब बीजेपी के नेताओं को भी उम्मीद नहीं थी कि बाबुल 2024 लोकसभा चुनाव के पहले ही पार्टी से नाता तोड़ लेंगे। अब बाबुल के इस फैसले के बाद बंगाल बीजेपी में आशंका और चिंता बढ़ गई है। दूसरी ओर टीएमसी के सांसद अभिषेक बनर्जी ने कहा है कि अभी तो यह शुरुआत है, 3 महीने का मुझे समय दीजिए, 3 महीने बाद देखिएगा क्या होता है। इस बीच प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष दिलीप घोष ने इस तमाम घटनाक्रम के लिए बीजेपी के केंद्रीय नेताओं को जिम्मेदार ठहराया है। उन्होंने कहा है कि पार्टी चाहे तो मुझे भी निकाल सकती है। ऐसे नेताओं की शिकायत के आधार पर पहले कई लोगों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। और यहां आपको बता दूं कि babulsupriyo और दिलीप घोष के बीच शुरू से ही 36 का आंकड़ा रहा है। आज चर्चा करूंगा इन्हीं सब पहलुओं की। जचे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, मित्रों और परिजनों के साथ शेयर करें और घंटी का निशान भी दबा दें। तो चलिए आज देखते हैं क्या कल शाम के बाद, यानी बाबुल के टीएमसी में शामिल होने के बाद क्या क्या घटनाक्रम बदला है। babulsupriyo ने जब 31 जुलाई को राजनीति से संन्यास का ऐलान किया था, तब उन्होंने कहा था कि वे जल्दी ही सांसद का पद भी छोड़ देंगे। लेकिन बीजेपी के किसी नेता ने इस बात की आशंका तक नहीं की थी कि वे 2024 से पहले अपना पद छोड़ेंगे। बाद में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ बैठक के बाद बाबुल ने कहा था कि वे आसनसोल की जनता के हितों को ध्यान में रखते हुए सांसद बने रहेंगे। लेकिन बीते 3 दिनों में, बाबुल के शब्दों में अगर कहें तो उन्होंने बीते 3 दिनों में मन बदला है और बंगाल की जनता की सेवा के लिए तृणमूल कांग्रेस का दामन थाम लिया है। यहाँ कई लोग सवाल उठा रहे हैं कि आखिर सांसद रहते हुए, बीजेपी के सांसद रहते हुए भी तो वे सेवा कर सकते थे, लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने अपना फैसला बदल लिया और तृणमूल कांग्रेस का दामन थाम लिया।
दरअसल यह बहुत पृष्ठभूमि पुरानी नहीं है, लेकिन जब babulsupriyo को केंद्रीय मंत्रिमंडल से हटाया गया था तो mamata banerjee ने उनको सांत्वना दी थी और कहा था कि ऐसा नहीं करना चाहिए था, babulsupriyo एक बढ़िया आदमी हैं और उनसे इस्तीफा नहीं मांगा जाना चाहिए था। उसी समय से ये कयास लगने लगे थे कि देर सवेर babulsupriyo शायद तृणमूल कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं, लेकिन इसका अनुमान राजनीतिक पंडितों को भी नहीं था कि वे अचानक इतनी जल्दी तृणमूल कांग्रेस में शामिल हो जाएंगे। इससे बीजेपी में, खासकर बंगाल बीजेपी में आशंका का माहौल है, चिंता का माहौल है, क्योंकि अभिषेक बनर्जी ने कल पत्रकारों से कहा कि मुझे 3 महीने का समय दीजिए, देखिए 3 महीने बाद क्या होता है यहाँ, और babulsupriyo सब कुछ बताएंगे। उनका कहना था कि अभी babulsupriyo बहुत कुछ कहेंगे और आप देखिए कि अगले 3 महीना में क्या होता है, मुझे 3 महीने का समय दीजिए। तो उनका कहना था कि बाबुल अभी कुछ दिन तक राजनीति से हट नहीं सकते हैं, उनका राजनीति में रहना ज़रूरी है, ऐसे लोगों की ज़रूरत है राजनीति में। और babulsupriyo 7 जुलाई को जब केंद्रीय मंत्रिमंडल में फेरबदल हुआ था तो उससे पहले उनसे इस्तीफा मांग लिया गया था और इससे अब बाबुल के आने के बाद एक मनोवैज्ञानिक झटका लगा है बीजेपी खेमे को, भगवा खेमे को। अब तक आपको बता दूं कि विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद से 4 विधायक टीएमसी में घर वापसी कर चुके हैं। इसकी शुरुआत हुई थी मुकुल राय से, 11 जून को मुकुल राय आए थे, उसके बाद और कई विधायक अलग अलग आ गए हैं तृणमूल कांग्रेस खेमे में। तो ये एक मनोवैज्ञानिक खेल ठीक उसी तरह mamata banerjee और उनकी पार्टी खेल रही है जिस तरह चुनाव के पहले बीजेपी ने खेला था, नाकाम कोशिश की थी, तमाम टीएमसी के लोगों को थोक भाव में शामिल कर रही थी। हालांकि चुनाव में उसे कोई फ़ायदा नहीं मिला इसका और उसे महज 77 सीटों से ही संतोष करना पड़ा, जबकि पार्टी का नारा था अब की बार 200 पार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और तमाम नेता महीनों बड़े पैमाने पर रैलियां और रोड शो कर रहे थे, बावजूद इसके उनको इसका कोई फ़ायदा नहीं मिला। तो बाबुल का मन बदल गया अचानक 3 दिनों में। उसके बाद वो यहाँ आ गए और बीजेपी के कई नेताओं ने जब पहले ये खबर सुनी कि बाबुल टीएमसी में शामिल हो गए हैं तो उनको इस पर भरोसा ही नहीं हुआ।
उनका अब भवानीपुर में दरअसल babulsupriyo स्टार प्रचारक थे पार्टी के। एक सूची है, आपने देखी होगी अभी स्क्रीन पे, जिसमें स्टार प्रचारकों की सूची में babulsupriyo का भी नाम था। ऐसे में babulsupriyo का ठीक 10-12 दिनों पहले भवानीपुर उपचुनाव से बीजेपी से नाता तोड़ना एक बड़ा झटका है बीजेपी के लिए। और बाबुल इसीलिए उसके बाद अब पार्टी में आशंका का माहौल है, चिंता का माहौल है कि क्या होगा, अब क्या होगा, और ये सब चीज़ें चल रही है। बाबुल के वकील भी रही थी बाबुल की प्रियंका, उनके दफ्तर में भी आना जाना था, लेकिन प्रियंका ने अब तक इस पर कोई टिप्पणी नहीं की है। आपको बता दूं, mamata banerjee के खिलाफ बीजेपी उम्मीदवार हैं प्रियंका बनर्जी और वो पत्रकारों से बात नहीं कर रही हैं। दूसरी ओर प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष ने भी अपनी नाराज़गी नहीं छुपाई है। उनका कहना है कि, और मैंने आपको पहले ही बताया कि babulsupriyo और दिलीप घोष के बीच 36 का आंकड़ा था, दोनों में मेल एकदम नहीं था। विधानसभा चुनाव के दौरान हो या बाबुल ने जब ट्वीट किया था मंत्रिमंडल से इस्तीफे के बारे में, उनका कहना था दिलीप घोष का कि जो लोग मेरे खिलाफ दिल्ली में केंद्रीय नेतृत्व से शिकायत करते थे और उसकी वजह से पार्टी के कई नेताओं को निकाल दिया गया, तो लगभग मुझे भी हटाने की नौबत आ गई थी और ऐसे लोग मुख्यमंत्री या मंत्री बनने के लिए पार्टी में आए थे, चुनाव लड़ा था, लेकिन आज ये लोग कहाँ हैं? यही सवाल मैं केंद्रीय नेताओं से कर रहा हूं। यानी साफ है कि दिलीप घोष ने babulsupriyo के टीएमसी में जाने के लिए बीजेपी के केंद्रीय नेताओं को जिम्मेदार ठहराया है। उनका कहना था कि बीजेपी एक बड़ी पार्टी है, आसनसोल में संसद की सीट उपचुनाव अगर हुआ तो बीजेपी का उम्मीदवार ही जीतेगा, क्योंकि लोग आयाराम गयाराम की राजनीति पसंद नहीं करते। तो ये सब चीज़ें चल रही है। बाबुल के तृणमूल कांग्रेस में शामिल होने पर अपनी टिप्पणी करते हुए दिलीप घोष ने कहा था कि वे सांसद हैं, मंत्री रहे हैं करीब 7 वर्षों तक केंद्र सरकार में, लेकिन वे आज तक एक सामान्य पार्टी कार्यकर्ता नहीं बन सके बीजेपी के, और उनके दिमाग में कई चीज़ें चल रही है, इसीलिए उनका पार्टी छोड़ना कोई झटका नहीं है। लेकिन जो लोग पार्टी के लिए जिन्होंने मार खाई है, अत्याचार सहा है, उनको लेकर किसी को कोई चिंता नहीं है, किसी को कोई तकलीफ नहीं है। जाहिर है दिलीप घोष के निशाने पर केंद्रीय नेतृत्व है, लेकिन बाबुल के फैसले ने बीजेपी खेमे, भगवा खेमे में चिंता बढ़ा दी है। आगे अगर कुछ होता है मैं आपको बताता रहूंगा। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।